एवरीवन नमस्कार। हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज का हमारा विषय है खिलौने। क्या है बच्चों? पाठ चौदह, खिलौने। खिलौने का अर्थ होता है Toys. बच्चों, यहाँ पर जो खिलौने आप देख रहे हैं, यह सब खिलौने खाट से बने हैं। खाट का अर्थ होता है लकड़ी। बच्चों, ये किस प्रकार के खिलौने हैं बच्चों? खाट के खिलौने। इसे अंग्रेजी में वुडन Toys कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? वुडन Toys कहते हैं। यह खिलौने कितने सुंदर है ना बच्चों। यह सब किस चीज से बने हैं? लकड़ी से बने हैं बच्चों। तो इन खिलौनों को क्या कहते हैं? खाट के खिलौने, यानी कि वुडन Toys. बच्चों, इस चित्र को आप ध्यान से देखिएगा। बच्चों, यह चन्नपट्टना के खाट के खिलौने हैं बच्चों। खाट के खिलौने सिर्फ चन्नपट्टना शहर में ही बनते हैं बच्चों, इसलिए इस शहर को चन्न कर्नाटका का चन्नपट्टना खिलौना शहर कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? कर्नाटक का चन्नपट्टना खिलौनों का शहर, अर्थात Channapatna toy town of Karnataka. क्या कहते हैं बच्चों? Channapatna toy town of Karnataka. प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप जितने भी रंग बिरंगे खिलौने देख रहे हैं, इन पर चढ़ा हुआ हर एक रंग प्राकृतिक है बच्चों। ये सारे खिलौने खाट से बने हुए हैं बच्चों। ये खिलौने इस चन्नपट्टना शहर में ही बनते हैं। यहाँ लगभग छह हजार लोग खिलौने बनाने का ही काम करते हैं। करीब ढाई सौ साल पहले टीपू सुल्तान ने पर्शिया देश से कारीगरों को बुलाया और स्थानीय लोगों को यह हुनर सिखाने की व्यवस्था की थी। बच्चों, इन खिलौनों की एक और विशेषता यह है कि इनके रंग प्राकृतिक हैं, जिससे बच्चों को हानि नहीं होती है। और बच्चों, इन खिलौनों की मांग विदेशों से भी आती है बच्चों। आजकल यह खिलौने हर जगह पर, हर खिलौनों की दुकान पर उपलब्ध है बच्चों। यह चन्नपट्टना के शहर के खिलौने हैं बच्चों। कर्नाटका का चन्नपट्टना खिलौनों का शहर, अर्थात Channapatna toy town of Karnataka. बच्चों, यहाँ पर आप कुछ और खिलौनों को देख सकते हैं। प्यारे बच्चों, इन पर चढ़ाया हुआ सब रंग प्राकृतिक है बच्चों। यह खास करके चंदन, शीशम शीशम जैसी लकड़ियों से बनता है बच्चों। कौन कौन सी लकड़ियों से बनता है बच्चों? चंदन, शीशम, सागवान। चंदन का अर्थ होता है सैंडलवुड, शीशम का अर्थ होता है रोजवुड, सागवान का अर्थ होता है टीक। इन सब लकड़ियों को सुखाकर इनका पोख्ता यानी कि पाउडर बच्चों, पाउडर बनाकर इन्हें ढांचे में डालकर जिस आकृति में चाहिए उस प्रकार से बना सकते हैं। और इन पर चढ़ाया हुआ सभी रंग प्राकृतिक है बच्चों। जब बच्चे इन खिलौनों से खेलते हैं तो उनको हानि नहीं होती है बच्चों। प्यारे बच्चों, आज का हमारा विषय है खिलौने। बच्चों, चन्नपट्टना शहर खिलौनों के लिए प्रसिद्ध है। चन्नपट्टना शहर कर्नाटका राज्य में आता है बच्चों। आज का हमारा विषय खिलौनों के बारे में है बच्चों। अभी हम पाठ द्वारा जानकारी प्राप्त करेंगे। प्यारे बच्चों, पाठ में दिखाए गए इस बालक का नाम है अनिल। अनिल पिताजी के साथ चन्नपट्टना जा रहा है बच्चों। देखते हैं अनिल क्या-क्या खरीदता है वहां पर, है ना बच्चों। अभी हम पाठ को पढ़ेंगे बच्चों, पाठ को ध्यान से सुनिएगा। अनिल अपने पिताजी के साथ बेंगलुरु से मैसूरू बस से जा रहा था। अनिल कहाँ से जा रहा था बच्चों? बेंगलुरु से मैसूरू बस से जा रहा था। उसने खिड़की के पास वाली सीट पर बैठने की जिद की। अनिल ने क्या किया बच्चों? खिड़की के पास वाली सीट पर बैठने की जिद की। उसे बाहर के सारे दृश्य जो देखने थे। दृश्य का अर्थ होता है सीन बच्चों। पिताजी ने खिड़की, खिड़की यानी कि विंडो बच्चों, बस का विंडो, ठीक है। पिताजी ने खिड़की के बाहर हाथ, हाथ का अर्थ होता है हैंड बच्चों, सिर, सिर का अर्थ होता है हेड, हाथ सिर ना डालने की हिदायत देकर उसे खिड़की के पास बैठने दिया। हिदायत यानी कि एडवाइस बच्चों।
पिताजी ने अनिल को एडवाइस किया कि खिड़की के बाहर हाथ सिर ना डालने की। Dear class, Anil was going by bus from Bengaluru to Mysore along with his father. He insisted on sitting on the seat near the window. All the scenes he had to see outside. Dad instructed him not to put his head outside the window and let him sit near the window. प्यारे बच्चों, एक और बार इस पैराग्राफ को सुनिए। अनिल अपने पिताजी के साथ बेंगलुरु से मैसूरू बस से जा रहा था। उसने खिड़की के पास वाली सीट पर बैठने की जिद की। उसे बाहर के सारे दृश्य जो देखने थे। पिताजी ने खिड़की के बाहर हाथ सिर न डालने की हिदायत देकर उसे खिड़की के पास बैठने दिया। बस आगे बढ़ी। अनिल को बिजली के खंबे, पेड़ पौधे दौड़ते दिख रहे थे। प्यारे बच्चों, इसका अर्थ होता है जब हम बस में बैठते हैं तो बस चलती है, है ना बच्चों? बाहर के सारे दृश्य हमें इस प्रकार नजर आते हैं जैसे कि वे भी हमारे साथ दौड़ रहे हो, है ना बच्चों? बिजली के खंभे, पेड़ पौधे, सभी दृश्य अनिल को कैसे दिख रहे थे बच्चों? वह सब दौड़ रहे थे, ऐसे दिख रहे थे। बाहर के दृश्य देखते देखते कब उसकी आंख लग गई। आंख लग गई, इसका अर्थ होता है सोना बच्चों, नींद आ जाना, ठीक है। उसे पता ही न चला। दोबारा सुनिए, बस आगे बढ़ी। अनिल को बिजली के खंबे, पेड़ पौधे दौड़ते दिख रहे थे। बाहर के दृश्य देखते देखते कब उसकी आंख लग गई उसे पता ही न चला। Just ahead, Anil was seen running with electric poles and plants and trees. He did not know when he caught his eye while watching the scene outside.
अचानक, अचानक का अर्थ होता है सडनली बच्चों। अचानक जब कंडक्टर ने जोर से, जोर का अर्थ होता है लाउडली, जोर से कहा, चन्नपट्टना में उतरने वाले उतरिए, बस यहाँ दस मिनट के लिए रुकने वाली है। तो अनिल की नींद खुल गई। वह आँखें मलते हुए उठा। मल, आँखें मलते हुए इसका अर्थ होता है बच्चों आँखों को रब करते हुए उठा। पिताजी चाय, चाय का अर्थ होता है टी बच्चों। पिताजी चाय पीने के लिए उतर रहे थे, वह भी उनके साथ उतरा। अचानक जब कंडक्टर ने जोर से कहा, चन्नपट्टना में उतरने वाले उतरिए, बस यहाँ पर दस मिनट के लिए रुकने वाली है, तो अनिल की नींद खुल गई। वह आँखें मलते हुए उठा। पिताजी चाय पीने के लिए उतर रहे थे, वह भी उनके साथ उतरा। Suddenly the conductor said loudly that the descendants who landed in Channapatna, the bus is about to stop here 10 minutes. Then Anil's sleep opened. He woke up, rubbing his eyes, and Dad was getting down to drink tea. He also landed with him. अब आगे, वहाँ खाट के खिलौनों की कई दुकानें थी। खाट के खिलौने, इसका अर्थ होता है वुडन Toys. क्या है बच्चों? वुडन Toys, खाट के खिलौने, इसका अर्थ होता है वुडन Toys. वहाँ खाट के खिलौनों की कई दुकानें थी जिनमें कई सुंदर सुंदर यानी कि ब्यूटीफुल सुंदर खिलौने थे, ब्यूटीफुल Toys. अनिल खिलौने खरीदने के लिए मचल उठा। उसने पिताजी से खिलौनों की मांग की। पिताजी ने उसे बंदर यानी कि मंकी, बंदर और बैलगाड़ी, बैलगाड़ी का अर्थ होता है बुलक कार्ट, दिलाई। बस के चालक ने जोर से भोंपू, भोंपू का अर्थ होता है हॉर्न बच्चों, भोंपू बजाई तो ये दोनों बस की ओर लपके। इनके चढ़ते ही बस निकल पड़ी।
There was many shops for wooden toys which had many beautiful toys. Anil wakes up to buy toys. He asked Dad for toys. Dad got him a monkey and bullock cart. The driver of the bus rang the horn loudly. Both of them set out towards the bus. As soon as they climbed, the bus had to leave. अब आगे, अब अनिल का सारा ध्यान अपने खिलौनों पर था। बच्चों, जब अनिल ने पिताजी से खिलौनों की मांग की तो पिताजी उसे बंदर और बैलगाड़ी दिलाए। उसके बाद कंडक्टर ने भोंपू बजाकर सभी यात्रियों को बुलाया। अनिल और पिताजी भी बस में चले गए। बस में जाने के बाद अनिल का ध्यान खिलौनों पर था। खिलौनों से दूर तो हटा ही नहीं, वह इतने सुंदर थे कि अनिल के मन में बहुत सारे प्रश्न उठ रहे थे। ठीक है बच्चों, अब अनिल का सारा ध्यान अपने खिलौनों पर था। उसके मन में कई सवाल, सवाल यानी कि क्वेश्चंस बच्चों, सवाल उठ रहे थे। उसने पूछा, पिताजी ये सुंदर खिलौने कौन बनाता है? अनिल ने क्या प्रश्न पूछा बच्चों पिताजी से? पिताजी ये सुंदर खिलौने कौन बनाता है? Dear class, all of Anil's attention was on his toys. Many questions were arising in his mind. He asked us, who makes beautiful toys, Dad? अब अगला पैराग्राफ। पिताजी बोले, बेटा ये खिलौने इस चन्नपट्टना शहर में ही बनते हैं। बच्चों, खाट के खिलौने कहाँ पर बनते हैं? चन्नपट्टना शहर में ही बनते हैं। यहाँ लगभग 6000 लोग खिलौने बनाने का ही काम करते हैं। कितने लोग बच्चों? 6000 लोग, यानी कि 6000 पीपल। करीब 250 साल पहले टीपू सुल्तान ने पर्शिया देश से कारीगरों को बुलाया और स्थानीय लोगों को यह हुनर सिखाने की व्यवस्था की थी। बच्चों, ढाई सौ साल पहले टीपू सुल्तान जी ने पर्शिया देश से कारीगरों को बुलाया और स्थानीय लोग यानी कि चन्नपट्टना में रहने वाले लोग, स्थानीय लोगों को यह हुनर हुनर यानी कि स्किल बच्चों, हुनर का अर्थ क्या होता है? स्किल। यह हुनर सिखाने की व्यवस्था की थी। दोबारा सुनिए बच्चों, पिताजी बोले, बेटा ये खिलौने इस चन्नपट्टना शहर में ही बनते हैं। यहाँ लगभग छह हजार लोग खिलौने बनाने का ही काम करते हैं। करीब ढाई सौ साल पहले टीपू सुल्तान ने पर्शिया देश से कारीगरों को बुलाया और स्थानीय लोगों को यह हुनर सिखाने की व्यवस्था की थी। Dear class, father said, son, these toys are made in this city of Channapatna. What father said, children? Son, these toys are made in this city of Channapatna. Around 6,000 people make toys here. How many people, children? 6,000 people. Nearly two and a half years ago. Nearly two and a half years ago, Tipu Sultan invited artisans from the country of Persia and arranged to teach this skill to local people. स्थानीय लोग का अर्थ क्या होता है बच्चों? लोकल पीपल। अब आगे अनिल, बच्चों अनिल ने पिताजी से पूछा, पर बनाते कैसे हैं यह तो बताइए। अनिल ने पिताजी से क्या पूछा बच्चों? पर बनाते कैसे हैं यह तो बताइए। Anil asked his father, but tell me how to make it. पिताजी मुस्कुराते हुए बोले, अरे बाबा सब बताता हूँ। ये खिलौने चंदन यानी कि सैंडलवुड, शीशम, रोजवुड, सागवान, टीक आदि लकड़ियों से बनाए जाते हैं। चंदन का अर्थ क्या होता है बच्चों? सैंडलवुड। शीशम का अर्थ क्या होता है? रोजवुड। सागवान का अर्थ क्या होता है बच्चों? टीक बच्चों।
आदि लकड़ियों से बनाए जाते हैं। खिलौने किससे बनते हैं बच्चों? चंदन, शीशम, सागवान आदि लकड़ियों से खिलौने बनते हैं। खिलौने बनाने का काम करीब छह चरणों में, यानी कि सिक्स्थ स्टेजेस बच्चों, सिक्स्थ स्टेजेस में बनता है, यानी कि छह चरणों में किया जाता है। नंबर एक, लकड़ी मुहैया करना, उसे उसे सुखाकर पुख्ता बनाना। पुख्ता इसका अर्थ होता है बच्चों पाउडर बनाना। बच्चों यहाँ पर जैसे कि आपने अभी सुना छह चरणों में यानी कि सिक्स स्टेजेस में बांटा गया है बच्चों। वह छह चरणों कौन से है अभी हम जानते हैं बच्चों, ध्यान से सुनिए। नंबर एक, लकड़ी मुहैया कराना। क्या है बच्चों? लकड़ी मुहैया कराना, उसे सुखाकर पुख्ता बनाना। नंबर दो क्या है बच्चों? उसे सुखाकर पुख्ता बनाना। नंबर तीन, वांछित आकारों में काटना। जैसा हमें चाहिए उस प्रकार से लकड़ी को काटना बच्चों। नंबर चार, खिलौने गढ़ना, खिलौनों को गढ़ना बच्चों, रंगना और चमकाना। ये थे छह चरणों बच्चों, ठीक है। इस खिलौनों की एक और विशेषता यह है कि इनके रंग प्राकृतिक है। प्राकृतिक का अर्थ होता है नेचुरल, जिससे बच्चों को हानि नहीं होती। प्यारे बच्चों दोबारा सुनिए। पिताजी मुस्कुराते हुए बोले, अरे बाबा सब बताता हूँ। ये खिलौने चंदन, शीशम, सागवान आदि लकड़ियों से बनाए जाते हैं। खिलौने बनाने का काम करीब छह चरणों में किया जाता है। लकड़ी मुहैया कराना, उसे सुखाकर पुख्ता बनाना, वांछित आकारों में काटना, खिलौने गढ़ना, रंगना और चमकाना। इन खिलौनों की एक और विशेषता यह है कि इनके रंग प्राकृतिक हैं, जिससे बच्चों को हानि, हानि का अर्थ होता है हार्म बच्चों, हानि नहीं होती। डियर क्लास, Father said smilingly. What children? Dad said smilingly, Hey Baba, a toy. Sandalwood, rosewood, teak, etc. are made from wood. Make toys is carried out six stages, providing wood by drying, cementing, cutting toys into desired shapes. Toys grinding, coloring and fleshing. Another feature of these toys is that they are natural in color and do not harm children. Listen once again. Dad said smilingly, Hey Baba, a toy, sandalwood, rosewood, teak, etc. are made from wood. Make toys is carried out six stages, providing wood by drying, cementing, cutting toys into desired shapes. Toys grinding, coloring and fleshing. Another feature of these toys is that they are natural in color and do not harm children. अब आगे अनिल, यह तो बड़ी मेहनत का काम है। अनिल ने क्या कहा बच्चों? यह तो बड़ी मेहनत का काम है, पर पिताजी क्या ये खिलौने खरीदने के लिए हमें हर बार चन्नपटना आना पड़ेगा? अनिल ने पिताजी से पूछा, इन खिलौनों को बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, पर पिताजी क्या इन खिलौनों को खरीदने के लिए हमें हर बार चन्नपटना आना पड़ेगा? Dear class, Anil said, this is a lot of hard work, but Dad, do we have to come to Channapatna every time to buy these toys? And पिताजी, पिताजी यानी कि बच्चों फादर, फादर से नहीं बेटा, ये खिलौने तो आजकल हर जगह मिलते हैं। पिताजी ने क्या बोला बच्चों? नहीं बेटा, ये खिलौने तो आजकल हर जगह मिलते हैं, यहाँ तक कि विदेशों से भी इनकी बड़ी मांग है। विदेशों का अर्थ होता है फॉरेन कंट्रीज बच्चों, विदेशों में भी इनकी बड़ी मांग होती है।
अनिल और पिताजी ये सब बातें कर रहे थे कि बस मैसूरू के बस अड्डे पर, बस अड्डा इसका अर्थ होता है बच्चों बस स्टैंड, बस अड्डे पर पहुंच गए। वे दोनों उतरे। अनिल अपने दोस्तों को खिलौने दिखाने के लिए और चन्नपटना के बारे में बताने के लिए उतावला हो रहा था। Dear class, father said, No son, these toys are found everywhere nowadays. Even in foreign countries, there is a great demand for them. Anil and father were talking about this that the bus reached the Mysuru bus stand. They both landed. Anil was eager to show toys to his friends and tell them about Channapatna. प्यारे बच्चों, ये था हमारा आज का पाठ खिलौने। पाठ को अच्छे से पढ़िएगा और समझिएगा। बच्चों, आज की हमारी कक्षा यहीं पे समाप्त होती है। हम अगली कक्षा में फिर से मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।